आज असत में बाबा भोले का वो साम्राज्य जो आपने देखा नहीं होगा, वही बाबा भोले जो अपने आप में ईश्वरीय शक्ति का प्रचार करता रहा। अब मैं सीधे आपको ले चलता हूं A.P Singh साहब के पास। वकील हैं, इस देश के जाने माने वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिशनर हैं, और बाबा ने आपको अपना वकील तय किया। A.P Singh साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपका मुवक्किल कहाँ भाग गया?
जी नमस्कार। देखिए, मैं बहुत वरिष्ठ पत्रकार महोदय, जो देश के नामचीन पत्रकार हैं, India News जो पूरी दुनिया में चैनल देखा जाता है, मैं उनके माध्यम से एक कमिटमेंट करना चाहता हूं पूरी तरह से। राणा साहब, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं आपका बड़ा सम्मान करता हूं। नारायण साकार हरि भारत में है, ना किसी एयरपोर्ट पर भागते हुए मिलेंगे, ना भेष बदले हुए मिलेंगे, ना नेपाल भागते हुए मिलेंगे, ना बेसमेंट में मिलेंगे, ना आकाश में मिलेंगे। जब भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बुलाएंगी, जांच एजेंसी को जरूरत होगी, एसआईटी को जरूरत होगी, ऑनरेबल रिटायर्ड हाईकोर्ट के जस्टिस की निगरानी में जो कमीशन बना है, जिसमें रिटायर्ड आईएएस, रिटायर्ड आईपीएस हैं, वो बुलाएंगे, बिल्कुल ससम्मान हाजिर होके पेश होके बात करेंगे।
उनकी तलाश में पुलिस छापेमारियां कर रही है। A.P Singh साहब, आपको भी पता है कि पुलिस उनको तलाश रही है और आप कहते हैं कि जब भी एजेंसीज को जरूरत पड़ेगी वो आ जाएंगे।
देखिए, आप लीगल प्रोसेस जानते हैं। अब मैं भी 26 वर्षों से सुप्रीम कोर्ट में वकालत कर रहा हूं, लीगल प्रोसेस तो फाइल करूंगा। हां, जो एक एफआईआर हुई है उसमें वो जो एक व्यक्ति हैं इंजीनियर मधुकर जी, मैं उनका भी पक्ष रख रहा हूं। हार्ट पेशेंट हैं, हॉस्पिटलाइज हैं, जैसे डॉक्टर स्टेबल डिक्लेयर करेंगे हम उन्हें एंटीसिपेटरी बेल नहीं लगाऊंगा। मैं एक्सक्लूसिव दे रहा हूं India News पर राणा साहब आपको, मैं anticipatory bail district court, high court, honourable supreme court नहीं लगाऊंगा। मैं क्यों लगाऊं? मेरे अपने बच्चे मरे हैं, मेरी अपनी बहन, मेरी मेरी अपनी मां, मेरी अपनी पत्नी, मेरी अपनी बेटी, मेरे अपने लोग मरे हैं। मैं आयोजक था, मैंने सनातन धर्म के तहत अगर मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम का आयोजन किया, मैंने अपराध नहीं किया, गलती नहीं की। हां, घटना हुई है, हम दुखी हैं। घटना मक्का मदीना में भी हुई थी, किसने उसको दोषी बनाया, किसने उस पर राजनीति की, किसने उस पर डिबेट की, किसने केस की बात की, किसने गिरफ्तारी की बात की? नहीं, हिंदू सॉफ्ट कॉर्नर है, इसलिए उसको टारगेट किया जाता है, इसलिए ऐसा किया जाता है। हम आयोजक, हम इंजीनियर रहे हुए, हम मानवता में विश्वास करते हैं।
सिंह साहब,
हम जिन गाड़ियों पर राणा साहब अपनी बहन और बेटियों को बैठाल के लाए थे, उन्हीं गाड़ियों पर हम अपनी बहन बेटियों की लाशें लेकर गए हैं, अस्पतालों में भागे हैं। हमने उनकी दुर्दशा को देखा है। कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स उसमें घुसे, नारायण साकार हरि आधा घंटे पहले जा चुके थे और उनके साथ इस घटना का अंजाम दिया जिसमें हमने 121 अपने परिवार वालों को खोया है।
सिंह साहब,
नारायण साकार हरि दुखी हैं, स्तब्ध हैं।
सिंह साहब, सिंह साहब, सिंह साहब, मैं मैं बोलता हूं, आप अच्छे वकील तो जरूर हैं, आप अच्छे राजनेता भी हो सकते हैं, आप अच्छे बाबा भी हो सकते हैं। मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए। आपने शायद वो लाशें नहीं देखी जो बिखरी पड़ी थी और कोई पूछने वाला नहीं था। मैं आपको सुन रहा था, आपने कहा कि सेवादारों ने उन लोगों को अस्पताल पहुंचाया। मैं आपको बताता हूं कि घंटों तक वो लाशें पड़ी रहीं और 48 घंटे तक मेरे पास वैसे लोग हैं जो अपनों को तलाशते रहे, रोते रहे, बिलखते रहे। अभी कहिए तो बीसों ऐसी महिलाओं को मैं सुना दूं, अभी सुना ही रहा था, जिनका परिवार उजड़ गया, उनका इकलौता पति था कमाने वाला, वो गया, लौट करके नहीं आया, चार बच्चियां घर में हैं, किसी की माँ चली गई, किसी की बहन चली गई। एक आदमी अपना पूरा आसन सजा करके रखता है, एयर कंडीशन आसन, फूलों से सजा धजा, खुद ही सूटेड बूटेड। सामने जो गरीब कमजोर लोग हैं उन लोगों को गर्मी में मरे, वो दलदल में मरे, वो उमस में मरे, तनिक भी फर्क नहीं पड़ता है। जिस आदमी में बुनियादी इंसानियत नहीं है, आप उस आदमी की पैरवी कर रहे हैं। जो आदमी 123 लोगों को मार करके भाग गया, वो लौट करके नहीं देखने आया कि मेरे लोग अपने कैसे हैं। मैं आपको बताता हूं कि आपको मैं जानता हूं, अगर आप होते तो आप पलट के गए होते कि नहीं ये मेरे लोग थे और ये इनके साथ ये हादसा नहीं होना चाहिए था, अगर हो गया है तो ये मेरे हैं, मैं उनके लिए खड़ा होता हूं। आप उनके अंतिम संस्कार में खड़े होते, आप उनके इलाज में खड़े होते, लेकिन वो निहायत घटिया इंसान है। मैं आपको फिर से बोलता हूं, मेरी, मेरे शब्द शायद हो सकता है कि मर्यादा का दायरा लांघ रहे हों। जिस आदमी में इंसानियत नहीं है, जिस आदमी में थोड़ी मरुवत नहीं है, जो आदमी सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए भागा भागा फिर रहा है, उस आदमी को आप बचाने की कोशिश में हैं, उसको धर्मात्मा कहते हैं। फरेबी है, जालसाज है, ढोंगी है।
अब आपने बात कह ली, वहां कोई एसी नहीं होते हैं, वहां कोई चंदा नहीं है, कोई दान पात्र नहीं है, कोई चढ़ावा नहीं है, कोई पैरों की पूजा नहीं होती है।
पीसीआर सिंह साहब को सारी अटारियां, सर आप बोलते रहिए, बाबा के सारे आश्रम में दिखाता हूं।
पंडाल बंद में नहीं था, एसी के लिए तो बंद चाहिए, वहां खुले खेतों में है, खेत मैदान में।
मैनपुरी का आश्रम देखिए आप, कानपुर का आश्रम देखिए आप, ग्वालियर का आश्रम देखिए आप। अरे 100 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति न इस आदमी ने दान लिया, ना इस आदमी ने दक्षिणा ली, ना मेरी मदद ली, ना आपकी सहायता ली। इसने 100 करोड़ के आसमान से फाड़ के निकाल लिए।
अगर नारायण साकार हरि के नाम कोई आश्रम हो, 100 करोड़ तो आपने बहुत कीमत बता दी, 1 करोड़ भी हो तो मैं India News को डोनेट करता हूं, क्योंकि India News जरूरतमंदों के लिए देश में काम करता है, देशभक्ति के लिए काम करता है, ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग करता है, समाज के लिए काम करता है। मैं दे रहा हूं, मैं उनके एडवोकेट होने के नाते आपको अटॉर्नी करूंगा अगर उनके नाम एक भी आश्रम हो। लोगों के आश्रम है, मानव मंगल मिलन सद्भावना कमेटी के आश्रम है, आयोजकों के आश्रम है, वहां वो जाते हैं, बुलाया जाता है।
मानव मानव मंगल सद्भावना समिति एक ट्रस्ट है और ट्रस्ट का मुखिया कौन है सिंह साहब?
ट्रस्ट के मुखिया अगर हों तो मैं आपको उनके एडवोकेट के नाते, वो ट्रस्ट के मुखिया नहीं है, कोई ट्रस्ट उन्होंने अपने नाम नहीं रखा, इसीलिए कोई दान पात्र, कोई चढ़ावा, कोई चंदा, कोई रसीद नहीं कटती है, सोना चांदी नहीं कटता, इसीलिए वो सोशल मीडिया यूज नहीं कर पाए।
ये सारा सुख वैभव ऐश्वर्य किसके इशारे पर है? सिंह साहब, दरवाजा खुलता है, रजवाड़ों की तरह दरवाजे हैं, दरवाजा खुलता है, गाड़ियों का लश्कर घुसता है, बाबा जो है वो पूरे वैभव के साथ अपना जीवन गुजारता है।
जो बुलाता है, देखिए आप,
आप देखिए उस आदमी का, उसके जूते से लेकर के उसके बाल तक सब संवरे हुए हैं। यह बाबा है। गाड़ियों का काफिला चलता है, जो आदमी आलिशान गाड़ी में चलता है, आगे पीछे बीस गाड़ियां और लेकर के चलता है। आप मुझे बताइए, नहीं वो आदमी कारोबारी नहीं है, वो आदमी उद्योगपति नहीं है, उसने अपने उसने अपने पुरुषार्थ से, अपने परिश्रम से, अपने प्रयास से कुछ नहीं किया।
अगर उनके नाम, अगर उनके नाम गाड़ियां आलीशान हो, मैं डोनेट करता हूं अभी।
नहीं सिंह साहब, आप, आप चूंकि वकील हैं उनके मैं जानता हूं, लेकिन आप एक प्रबुद्ध व्यक्ति हैं और आप तर्कशील हैं। मेरा सवाल आपसे है कि जो आदमी पूरी, पूरे जीवन में कुछ नहीं किया, सिपाही की नौकरी से निकाला गया आदमी, और आज सौ करोड़ का है, उसने कोई कारोबार नहीं किया, उसने कोई परिश्रम नहीं किया, कोई पुरुषार्थ नहीं किया, कुछ नहीं किया, बैठे बिठाए सौ करोड़, और आप कहते हैं कि बाबा ठीक।
आज मैं यहां जहां उनकी जन्मभूमि में यहां हूं, ये झोपड़ी आपको दिखाएंगे अभी हमारे कैमरामैन, आपके दर्शकों को भी दिखाएंगे। India News पूरी दुनिया में नंबर एक चैनल है, सच्चाई दिखाने के लिए, सत्यता दिखाने के लिए, ये पता चले मैं जिस झोपड़ी में बैठा हूं
सर सिंह साहब, मैनपुरी का महल आपके, आप बोल रहे हैं ना स्क्रीन पर ठीक बगल में मैनपुरी का महल मैं दिखा रहा हूं। ये हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, सिंह साहब
वो किसका है, वो किसका महल है, वो किसका महल है? वो महल नारायण साकार हरि का है। तो मैं आज उत्तर प्रदेश सरकार के प्राइम मिनिस्टर फंड में डोनेट कर रहा हूं, रिलीफ फंड में दे रहा हूं, उसका प्रयोग करे, उसका अगर उनके नाम हो। आयोजक करता है, उनकी कमेटी है। आज भी नारायण साकार हरि ने जो अनुरोध किया है मृतकों के परिवार के लिए, इंजर्ड के परिवार के लिए, जिला कमेटी के आयोजकों से कहा है।
अरे बाहर लाइए ना उस आदमी को, उस आदमी को वहीं खड़ा कीजिए जहां जिस मंच से गया था। जो आदमी यह कहता है कि मेरे जाने के बहुत बाद यह हादसा हुआ, जबकि उसके जाते समय यह हादसा हुआ है, उस आदमी का कॉल डिटेल से पुलिस
नहीं, नहीं, ये नहीं, नहीं, ये बात आप राणा साहब नहीं कहिए, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, ये बात बिल्कुल नहीं है।
कॉल डिटेल से सिंह साहब एक बज करके, मेरी बात सुनिए, एक बज करके चालीस मिनट निकलते हैं और तीन चालीस तक वो मैनपुरी के आश्रम में है। एक चालीस से लेकर के तीन चालीस तक पांच कॉल्स जाती हैं और पांच नंबर से बीस कॉल्स हैं। दो घंटे के भीतर सब कुछ हो गया है, उस आदमी को पता है ये उसके लोग थे, ये उनकी खातिर दौड़। ठीक है, मैं मानता हूं कि वो जालसाजी है, फरेब है, झांसा है, ढोंग है, यह सब कुछ है, लेकिन ये जो लोग थे सीधे साधे लोग, वो उनकी खातिर आए थे, उनकी खातिर मर गए। उस आदमी ने एक बार भी पलट के नहीं देखा, भाग गया। आज भी कानून से बचने के लिए आप जैसे माहिर वकील को खड़ा किए हुए हैं और आप उनकी पैरवी कर रहे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ना वो संत है, ना वो धर्मात्मा है, वो जालसाज है, फरेब है। अरे कहाँ से उस, उसके, उसके पंप से पानी निकलेगा तो अमृत निकल जाएगा, उसके चरणों की धूल जो होगी उससे किस्मत चमक जाएगी। वो आदमी जो है, आप तो समझते हैं कि संत महात्मा क्या होते हैं और ये लोग क्या होते हैं। मैं समझ रहा हूं आपकी मजबूरी, आप, आपका पेशेवर फर्ज है आपका, लेकिन कम से कम समझिए तो कि क्या कर रहे हैं लोग। आप कहते हैं कि इस आदमी के नाम पर कुछ नहीं है, सारा भोग विलास इसका, सारा वैभव भोगे ये, इसके नाम पर कुछ नहीं। ये तो अजीब सी बात है ना सिंह साहब।
देखिए राणा साहब, आप अपने चैनल में बुझाते, बुलाते हैं मुझे, बहुत अच्छे सोफों पर बिठाते हैं, बहुत अच्छी कॉफी पिलाते हैं, बहुत सम्मान नीचे से ऊपर, इतना बड़ा स्टूडियो India News का है। मेरा हो गया क्या? मेरा बाप का हो गया क्या? नहीं हुआ। मैं वहां गेस्ट की तरह गया, मैंने फोटो आए, निकल रहा हूं, आपके India News से निकल रहा हूं, पूरा स्टाफ हमें लगता है हमारा है, लेकिन मेरा वो नहीं है। आपने कहा हैंडपंप से, आज मैं यहीं हूं जहां हैंडपंप की बात किया। क्या जल अमृत नहीं होता है? क्या जल जीवन नहीं होता है? क्या जल जीवन नहीं लिखा जाता है? क्या हर व्यक्ति के बेहोश पे जल नहीं छिड़का जाता है? क्या सबसे पहले आने पर जल नहीं पिलाया जाता है? कहां से पानी जहर हो गया? कहां से पानी विष हो गया? पानी तो अमृत था, अमृत रहेगा। वो पटियाली से निकल रहा है इसलिए बुरा हो जाएगा, वो नारायण साकार हरि के आश्रम से निकल रहा है इसलिए जल जल नहीं रहेगा। ये गलत तर्क है, ये गलत दलील है। जल तो जीवन है, हर व्यक्ति जल को गंगा जल हो जाए, गंगा सागर में मिल जाए, चाहे गंगोत्री में मिल जाए, यमुना में मिल जाए, सरयू में मिल जाए, जल तो जल रहता है। आस्था श्रद्धा है तो मानो तो देव, नहीं पत्थर तो है ही। ये विश्वास की बात है।
मैंने सिंह साहब पहले भी कहा कि आप माहिर वकील हैं, आप बढ़िया प्रवचन कर सकते हैं, आप अच्छा राजनेता बन सकते हैं।
आपने कहा मिट्टी, धरती माता तो मिट्टी रही है, धरती तो मिट्टी रही है। राणा साहब, राणा साहब, मैं सुबह उठता हूं, मैं प्रणाम करता हूं धरती माता को, सुबह शाम को सोता हूं, रात को प्रणाम करता हूं।
दो बातें आपने कही, आप मेरे स्टूडियो में आते हैं, आप, आप सम्मानित वकील हैं इस देश के, आप मेरे स्टूडियो में आते हैं, आप जाते हैं, मेरे, मेरी पूरी टीम आपके साथ इंटरेक्ट करती है, लेकिन वो आपका नहीं है। ये दुनिया भी किसी की नहीं है, यह भी तो चला चली की बेला है, यहाँ भी जो आया हो जाएगा। तो जितना कुछ है वो क्यों बटोरने के लिए आदमी पागल है? फिर तो उसको बटोरना नहीं चाहिए, उसको जायदाद जमा नहीं करनी है, उसको अपनी संतान संतति के लिए कुछ करना नहीं चाहिए।
कहां कोई बटोर रहा है? अगर बटोरे राणा साहब,
तो यह जो दर्शन आपका है, इस दर्शन से बाबा बच जाएगा मुझे ऐसा लगता नहीं है। पानी जल जीवन है, लेकिन बाबा का जल ही जीवनदायी है, ऐसा नहीं हो सकता है। जिस देश में गंगा बहती है उस देश में बाबा के आश्रम का जल जो है वो गंगा से ज्यादा पवित्र है।
किसने कहा राणा साहब, किसने कहा मेरा जल ही? जल तो सबका है। नहीं, गंगा गंगा है, लेकिन धरती माता से निकला हुआ जल जल भी है।
सिंह साहब, एक ही सवाल मेरा है और पूरा देश जानना चाहता है, क्योंकि आपको पता है बाबा कब तक सामने आएंगे।
जी नारायण साकार हरि भारत में है, आश्रम में है, किसी के घर नहीं है, किसी कभी होटल में नहीं रहते हैं, आश्रम में रहते हैं सदैव, जो जहां बुलाता है वहां जाते हैं, अपनी वीआरएस से ली हुई पेंशन का भोजन करते हैं, कभी किसी का भोजन नहीं करते, अपने पेंशन वाले पैसों से अपना और धर्म पत्नी का जीवन यापन करते हैं। माता जी कहते हैं लोग उन्हें आस्था श्रद्धा से वो साथ रहते हैं, ये उनकी जीवनचर्या है। इलेक्शन कोई किसी के लिए कभी वोट कभी नोट नहीं मांगा, किसी राजनेता के लिए कोई चुनाव में नहीं वोट और नोट मांगा, कभी कोई राजनीतिक अभिलाषा नहीं रही। ये बिल्कुल सत्य है, ये बिल्कुल सत्य है। आजकल सोशल मीडिया में राणा साहब आप दुनिया के बड़े पत्रकारों में से हैं, आप देखते हैं यूट्यूब, हमारी अभी अभी सीमा आई पाकिस्तान से, एक साल से अधिक हुआ है, यूट्यूब चैनल से कहां पहुंच गई, ये बटन वो button, silver button, diamond button, ये बटन वो बटन। नारायण साकार हरि का कोई यूट्यूब चैनल नहीं, कोई फेसबुक नहीं, कोई पेज नहीं, कोई इंस्टाग्राम नहीं, कोई ट्विटर नहीं, कोई लिंक्डइन नहीं, कोई फेस कुछ नहीं। सोचिए आप, फोन मोबाइल रखते नहीं वो कभी अपने पास। ये आज की आधुनिकता में संभव नहीं है। आप कह सकते हो झूठ है, आप ये भी कह सकते हैं, लेकिन अटल सत्य है।
नहीं।